आर्राइम भारत आपको लगतार सरकारी योजनाओं की धरातल स्थिती से अवगत कराता हुआ नजर आया है आज एक बर फिर से हम आपको ले चलेंगे बिहार के समस्ति पुर्जिले की तरह जहां उजियारपुर प्रखंड के चैता दक्षडी पंचायत के वार्ड नमबर दस में धरातल पर सरकारी योजनाओं की अख हकीकत आखिर है क्या इसके बारे में जहाजा लिया गया आपको यहाँ भी बताते हैं हमारे साथ समवादाता अंशुकुमार है जिन्होंने वार्ड नमबर दस में जाकर ग्राउंड जीरो से ग्रामिडों से बात चीत करी है और सरकार के द्वरा चलाई गई नलजल योजना का धरातल परिस्थिती क्या है यह बात भी नजर आई है आपको बताते चलें कि पूरी खबर के अनुसार यह जानकारी प्राप्त हुई है कि उजियारपुर प्रखंट के चैताद छडी पंचायत के वार्ड नमबर दस में विकास के नाम पर सिर्फ बाते हैं ग्रामिडों की विथा सुनने के लिए कोई भी उपस्तित नहीं है सरकार के द्वरा चलाई गए नलजल योजना बिलकुल विफल साबित हो रही है आप खुद देखिए आर नाइन भारत पर यह विशेश रिपोर्ट संफार्दा था अंशु कुमार के साथ क्या नाम हो जहां कि देख सकते हैं ग्रामिडों के कहना है क्या जो कि आपका बिर्धा पिंसे मिलता है काहली से एक दाग कालिया चार साथ पांसों करूप उठाच लगता है आपका बिर्धा पिंसे आपका बिर्धा पिंसे बनाने के नाम आपसे 4 500 रूपय लिया डिया लेकिन काम नेकिया गया जहां के द्वारा सूनना है कि यहां चार से पांसों पर लिया गया लेकिन तो तक नहीं किया गया है जो एक साल पहले वीस हजा रुपिया दे लिया जाता है वो अपना जो गरीबाद मिराता है सूर पे निकाल में देता है पाँ पर से पांच रुपे पर से इसको एक साल को जोड़ी है तो कितना पर से तो जाएगा सफल तो नहीं आधा अधूरा चलता है पानी नहीं आता सबस्वेवर क्या पानी तो हाता है बर्ट वोह जो पांचभी व्चक घर है औहुंक साध्य नहीं आप न होगा मानने शुए पर दो नहीं है Keeping कस न होगा वर आधा अधूराइब देखच मंडल नंसे बात करते हैं कि पंचायत में मुख्याजी के द्वारा कितना बिकास हुआ क्या समस्या को लेकर हम बात करेंगे और क्या करते हैं आपके पंचायत में मुख्या जी के दुबारा कितना विकास हुआ है सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत बड़ा धन्यवाद जो आप फिर दुबारा आएं आप हमसे मिलने के लिए और रह गई विकास की बात तो आप पिछले बार भी आये थे तो यहां का जनता को देखे जनता सब तरस था और यहां पर पानी का सुबधा बिल्कुल नहीं जनता को मिल रहा है आवास में जो भी बैक्ती यहां पर आवास जिनका भी मिल आसरव से पहले तो 20,000 रुपया ले लिया गया और आवास एक किस्त आने के बाद दुसरा किस्त में फिर पुनह पैसा मांगा जाता है उसके बाद बोलता है जो आवास बला किस्त आएगा और कुछ आदमी है जो बोले किया जो हमसे 20,000 रुपया पहले हैं ले लिये और 20,000 रुपया बचवे किया तुसमें हम क्या करेंगे वह बैक्ती नहीं बना पाया उसके लिए वहां से जाचाया वीडियो साहब के द्वारा जो आप लोग अगर यहां आवास नहीं बनाते है तो आप लोग को पैसा रिकॉबरी देना होगा और रिकॉबरी अगर नहीं दीजेगा तो आपके उपर कानून करवाए होगा तो जनता सब बोले जाब हम कहां से कैसे बनाए 20,000 रुपया में कैसे बनेगा इटा भी है 15,000 रुपय टेलर है 20,000 रुपया हमसे पहले ले लिय गया तो सभी जनता सब पहले यहां से तरस्त है उसके बाद आ गया सोचाले का मेटर सोचाले में सभी आदमी से 22,000 रुपया लिया हुआ साल डेर साल दो साल हो गया जो सोचाले अब ही तक वह भैक्ति को नहीं मिला है जो पैसा दिया हुआ है बोला पैसा नहीं देगा तो ही नहीं होगा तो इसलिए बोला क्या चलो भाई दो हजार रुपया ले रहा है दे देते हैं तो प्रह्मेंट कम से कमा जाएगा कुछ ऐसा गरीब आदमी है जो किसी से करजा कर कर दिया पाच रुपय से क्राप लिए कर वहां बैकती सब को अभी तक में पांच हजार रुपय क्या हो गया है बियाज जीर कर अवाह बैकती सब्तरस्त है कि काते हैं जहां तहां बोलते हैं जो हमको नहीं मिला है स्वचाल है और यहां पर दिवस्था भी खूब उतना बढ़िया नहीं है कहा जाएंगे सौच करने के लिए इस तरह का इसमें समस्या चल रहा है उसके बा तो की चरूर कर परता है पुरा कप्रा पर उसको देखने के लिए एक भी आदमी नहीं है कई बार वाड नंबर से बोला गया जो हमारे वाड का वाड नंबर 10 का वाड नंबर सेश नरायन है जो तीन जब पाइप फटा हुआ है उस पाइप को कई बार कहा गया एक बार भी नहीं सुना उनको तो सिर्फ कमीशन से मतलब है कमीशन मिला हो गया जनता को कुछ भी हो रहा है कोई मतलब नहीं है और इसके बाद रगय बाद जो सोसाइटी एक चल रहा था सोलो वाला सोसाइटी उस सोसाइटी में 14 लाखा रुपई आज है पूरा चैता दचनी वाड नं लोग उस सब्वों को पहले ही एक लाख डिर लाख रुपई या लौन के नाम पर देकर उस सब्वों को बोला जीवान को बंद करवा दिया और बाकि गरीब लोग सब्वों को सोसाइटी ही बंद कर दिया और वो सब लोग कई जगा गवहार लगाया उसका कोई सुनने वाल नहीं है सुसाइटी को गमन कर दिया और गमन किया हुआ दो साल हो गया करोना काल के रीजन में पिछले साल भी यह दूसरा लोकडान लोकडान टू लोकडान वन में सरकार के द्वारा आया गया जो वाड नंबर मुखिया दोनों मिलकर माक्स सावुन पूरा बाटेंगे तो उसमें बहुत जगब कुछ आदमी को मिला और नहीं मिला सरकार तक आबाद गया सरकार तक आबाद जाने के बाद सरकार ने सुना सुनने के बाद इस बार आदेश डीम को दिये, जो हमारे मुख मंत्री निचीश कुमार है, वो डीम को आदेश दिये, जो अपना जो है सरकारी आदमी, जैसे विकास मित्र है, यहां का, उनको आदेश दिया गया जो खुद रहकर और खुद वित्रन करवाना है, नो तो कोई मुखिया होना चाहिए, नो कोई वार्ड नंबर होना चाहिए, खुद बाटना है जाकर इसमें क्या हुआ, एक बार भी विकास्मित्र नहीं आया, और वार्ड नंबर के द्वारा बाटा गया, जिसमें इतना बगलिंग हुआ है, जिसका कोई बर्न नहीं है, सबसे पहले एक अधार काड पर छो माक्स देना च करता है, और रह गई बात, जो साबून, साबून पर भी साइन करवा लिया, एक टू जेड आदमी से, और साबून किशी को नहीं दिया, तो सबसे पहली बात है, जो जो आदमी पहले से ही पुर्व से घोटाला किया, वह बैक्ती को फिर कुनह विकास्मित्र दे दिया बाट है, जो बिर्धा पेंशन में साफ जो रहता है गरीब आदमी, वही बिर्धा पेंशन सभों को अपलाई, सभों कुछ करता है, जो बैक्ती में कुछ मिल जाएगा, कुछ सहारा मिल जाएगा, वहां सब आदमी से 5500 रुपया लेकर, 1000 आदमी होगा चैता जचनी का, और उसका सभों आदमी को अभी तक बिर्धा पेंशन दिलवाने का विकासमित्र काम नहीं किया है, इतना भरस्ट विकासमित्र है, उतना ही भरस्ट वाड नंबर है, और वाड नंबर और विकासमित्र दोनों मिला हुआ है, और यहां पर वाड नंबर से गलत करवाता है, जो भी है, क कि एक बिजेपी का पाध्यक्स मंडल जो कि पंचात के हैं और इनको ध्यार फूरे फूरी तरह लग रहा है कि पंचात में सिब कागज पर ही विकास हुआ है धरातल पर नहीं आर नाइन भारत के लिए अन्शुकुमार समस्तिपूर दिहार झाल